दोस्तो आद दूसरा टेस्ट मकाबला जीतने के लिए टीम इंडिया को चाहिए थे 309 रन फिर आया ये सस्वी जैसवाल का तुपान और बाद में रविंदर जड़े जा और जस्वीत पुम्रा ने बना दिया मकाबले को रोमांचा के जे दोस्तो बारत और नुजिलेंड के बीच दूसरा टेस्ट का तीसरा दिन बेद रोमांचा को राई वोल्टेज रा तो बताएंगे आपको इस बड़े मकाबले का पूरा हाइलाइट वीडियो और कौन सी टीम ने इस बड़े मकाबले को जीत कर सीरिज में अपनी बेद रो पूरी तरह से नुजिलेंड को पूरी तरह से दारासाई करते है और देखते ही देखते नुजिलेंड की दूसरी पारी 255 पर आलाउट हो जाती है और भारत को ये बड़ा मकाबला जीतने के लिए 369 रनका टार्गेट मिलता है टीम इंडिया की ओर से आज रवींदर जाने तीन विकर चटका है जवा में लक्सका पीछा करने उत्री टीम इंडिया की ओर से यससवी जायसवाल और रोई सरमाय और यससवी जायसवाय ने दूसरी गेंद पर चक्के के साथ खुदगी और टीम इंडिया की सुरुआत कर दी तो वे अगली गेंद पर एक और शा पर चास रंकी साज़ेदारी हो गई थी लेकिन उसके बाद में यससवी जायसवाल का तुपान देखने को मिला जा इन्होंने चक्के चोको की बारिश करते हैं मैं सिक्तारिस के इंद वपर अपना अर्शा तक पूरा कर लिया और यससवी जायसवाल की पारे तो कापी करते हैं नजर आये लेकिन इस बीच यससवी जायसवाल भी आउट होकर पाउलें में चले गे थे उसके बाद में बल्ले बाजी करने आये रिशाप पंत आते ही पूरी तरह से लड़कडा गये और रन आउट होकर पाउलें में जा चुके होते हो टीम इंडिया को सबसे होगे और टीम इंडिया के अफसारी उमीदे रविंद्र जडेजा और आर अस्विन पर टिकी हुई थी और रविंद्र जडेजा और आर अस्विन के बीच 40 रंकी साजेदारे देखी गई जा इन दोनों ने मिलका टीम इंडिया का स्कोर 200 के लगबग पहुँचा दिया उसके बाद में रविंद्र जडेजा का आपी सांदर बल्ले बाजी करते हैं और रविंद्र जडेजा का शात आकास दीप और जस्वित बुमरा निबाते हैं लेकिन आकेर कार ये दोनों बल्ले बाजी भी आउट हो जाते हैं और टीम इंडिया को दूसरे टेस्ट मकाबले और न्यूजिलेंड के साथ खेलेगी और टीम इंडिया को अहराल में जीतना होगा क्योंकि टीम इंडिया को WTC फाइनल में फोंचना है तो ये बड़ा मकाबला जीतना होगा दोस्ती वीडियो पसंद आयते वीडियो को लाइक और चैनल को जरू सब्सक्राइब करें